Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi की तरफ से सामाजिक विज्ञान के लिए आकलन कार्यपत्रक नंबर पाँच तिथि 21 अक्टूबर 2021 के लिए कक्षा सात की कार्यपत्रिका। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक या अध्यापिका का नाम लिखेंगे। तो निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर के सामने के गोले को काला कीजिए। तो पहला प्रश्न क्या है हमारे पास, किस मुगल सम्राट ने भारत में सर्वप्रथम तोपों का इस्तेमाल किया? तो कौन से पहले मुगल मुगल सम्राट थे जिन्होंने सर्वप्रथम तोपों का इस्तेमाल किया था? वो थे बाबर। तो बी ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। दूसरा प्रश्न क्या है, उत्तराधिकार के लिए मुगलों ने किस परंपरा का प्रयोग किया? तो उत्तराधिकार के लिए उन्होंने प्रयोग किया था सहदायाद। इसमें क्या था कि हर जो आ, मतलब ये ज्येष्ठ अधिकार ना देकर कि मतलब जो बड़ा बेटा होगा उसी को सारा अधिकार मिलेगा, इन्होंने ये कहा था कि जो जितने भी बेटे होंगे उनमें इक्वली जो है बराबरी तरीके से जो है बांटा जाएगा। तीसरा था 1526 में पानीपत के मैदान में डैश ने डैश एवं उसके अफगान समर्थकों को हराया। तो किसने हराया था? बाबर ने हराया था इब्राहिम लोधी और उसके अफगान समर्थकों को 1526 में पानीपत के मैदान में। चौथा प्रश्न क्या है, 1527 में बाबर ने राणा सांगा राजपूत राजा और उनके समर्थकों को डैश में हराया। तो कहाँ पे हराया था 1527 में बाबर ने राणा सांगा राजपूत राजा और उनके समर्थकों को? तो वो था खानवा। तो सी ऑप्शन जो है वो सही होगा। अगला है, राजत्व सिद्धांत में परिवर्तन कर सुल्तान की जगह बादशाह की पदवी किसने ली? तो राजत्व सिद्धांत के में जो बदलाव करके सुल्तान की जगह बादशाह कौन बने थे? तो वो थे बाबर। तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा। छठा प्रश्न है, हुमायूं का मकबरा कहाँ बना हुआ है? तो कहाँ पे बना हुआ है हुमायूं का मकबरा? Delhi में। तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। सातवां प्रश्न है, डैश ने हुमायूं को दो बार हराया, पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा में और 1540 में कन्नौज में, और उसे ईरान की ओर भागने को बाध्य किया। तो किसने हराया था दो बार हुमायूं को? पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा में और 1540 में कन्नौज में, और जिसकी वजह से उसको ईरान की तरफ वो भाग गया था हुमायूं, तो वो थे शेर खान। ए ऑप्शन जो है वो सही होगा। अगला है, तुजुके बाबरी डैश द्वारा डैश भाषा में लिखी गई। तो किसने लिखी थी और कौन सी भाषा में लिखी थी तुजुके बाबरी? बाबर ने लिखी थी और कौन सी भाषा में? तुर्की भाषा में। तो बी ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। ग्रैंड ट्रंक रोड डैश द्वारा बनाया गया था। तो किसने बनाया था ग्रैंड ट्रंक रोड? ये बनवाया था शेरशाह सूरी ने। तो सी ऑप्शन जो है सही होगा। दसवां है, ज्येष्ठ अधिकार के संबंध में क्या सत्य है? तो ज्येष्ठ अधिकार के में के बारे में जो चीज़ सत्य है वो है ये है कि ज्येष्ठ पुत्र अपने पिता के राज्य का उत्तराधिकारी होता था, कि जो सबसे बड़ा पुत्र होगा वही अपने पिता के राज्य का उत्तराधिकारी होता था। तो आशा है आपको ये worksheet समझ में आई होगी। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहना है। तो आशा है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।